हलो एब्रिवान वेल्कम बेक टू माई चैनल प्ले विद गैजट यह है ओपो ए नाइन इसका टॉच बहुत ड्यामेज हो गया है मैं इस टॉच को रिप्लेश करूँगी अभी एक नेया टॉच फिट करूँगी इसमें वीडियो को लाइक करो और सस्क्राइब दो चैनल सस् जब बैक पैनल को उपन करना है कैसे उपन करेंगे इस वीडियो में बने रहो एंड तक सारे जानकरी मिले गया कैसे इसका टॉच चेंज करते हैं यह जो ब्लेड में यूज कर रहा हूं इससे थोड़ा जगा बना दिया उसका बात यह टूल के मदब से चारो तरफ में जित कि अधाना को उठ जरेगा उठाना में इंसको निकल गया इसका बैक पैनल इसे निचे एक फ्लेक्स यह फ्लेक्स है फिंगर तोन प्रीनन का फ्लेक्स उसको को र equilibrium करने के लिए यह स्क्रू है उसको रोटाना में को कबर बास हैं बाद यह फ्लेक्स का प्लॉक मिल जाएगा हमको यहां पर फ्लेक्स का प्लॉक मिल गया उसको रिमूब करना है बोड से यह हो गया रिमूब अभी यह पूरी तरह सेपरेट हो गया इसका बैक पैनल यह बहुत फ्लेक्सिबूल ब्लैक पैनल है इसका अभी जितने भी कर दिया यह हो गया जितना स्कुरू था उसको निकल लिया मैंने अभी काम है इसका मीडिल फ्रेम को उपन करना है उससे पहले जो है सीम ट्रे है इजक्टर के मदल से उसको रिमॉप करना है उसका पाद मीडिल फ्रेम को निकल आए इस तरह लॉक को उपन करना चाहिए में देना अच्चा रॉक को में आटोमेटिक नकल जाएगा shorten कि इसका मेंटिम फ्रैम यह निकल गया अभी काम है कि इसका बैटरी को निकलना है क्यों बैटरी के नीचे है इसका फ्लेक्स डिस्प्ले का फ्लेक्स इसलिए मैं बेटरी को निकल लूँगी पहले यह फ्लेक्स निकल दिया बेटरी का बोर्ड से अभी बेटरी को अच्छे से उठाना है थोड़ा लिक्वीड दाल देंगे थोड़ा गलू जो नीचे है इसका बात शाट खेंचने यह आराम से निकल लिक्वीड डालने से इसका वे जो इतने भी ब्लक प्लू था इसका नीचे सव्थ और वह यूद दिस्पले का प्लेक्स पा सेपारेटर में नहाइं टेम्परेशर में हीट नह्क स्टी एक मिनिट होने के पाल यह जो ब्लेड में यूज्ज कर रहा हम यह उज़ करके 24 तरप दिस्प्ले को लूज करना हम जोर से उठाने से ब्लेड ब्रेक फो जाएगा और टॉच नहीं चेंज हो सकता है कि सबस्को है अच्छे से चारवः क्यों से लोज करना है जहाँ पूर हम स्पेस थोड़ा सा मिल जाएगा बहुत आच्छा होगा इह स्पेस मिलगा है इसलिए मैं और नहीं लूज के है डिस्पले को, जो स्पेस में मिल गया हमको, थोड़ा सा डिस्पले के निछे इस वब सफ पन्नी में यूज करना चाहिए, हाड़ गाड़ डिस्पले क्राक हो सकता है, शप्ट पन्नी के मतल शे, चाहरा तरप में जितनीcry गुलू है, कि उसको निकलना है कोटींग करना है ये कोटिंग हो गया है लग बग चारा तरप में इसका अब द। दिखा दिया वीडियो में और निच्छे का साइट में इस तोड़ा है इसको बलेड को मतंसर तोड़ा दोड़ा ऐ surnा बहुत ट्रेट होगा तो थोड़ा फ्रेम रिमीवर क्यमिकल भी यूज़ कर सकते हो यह मैं यूज़ कर रहा हूं ज्यादधा यूज़ नहीं करना है नहीं तो डिस्प्ले एलशिट के अंदर चला जाएगा चला जाएगा तो बहुत दिक्तत होगा एक वाइट स्पोर्ट आ जाएगा क्योंक तो डलना है अभी डिस्प्ले पूरी तरह निकल गया है अभी टेपिंग कर दूँगा मैं उपर लामिनिट करना है यह जो टेप क्योंकि उधर इधर नहीं होना चाहिए टॉच काटिंग के टाइम में इसलिए सेप्टी के लिए इसको में टेप लगा दिया यह प्रोसेस टेप लगाना के भी मैं वीडियो में दिखा दिया इस टेप से टेप लगाना है और दुबारा भी लगाना है साइड में यह लग गया है अभी मैं इसको सेपरेटर में अच्छे से हीट करूंगी थर्टी सेकंड की वान मिनिट के लिए हीट होने के बाद एक वेर में यूज करूंगी 0.05 वेर उसको यूज करने के टाइम है गलोफ भी यूज कर सकते हो हाथ में यह फास्ट में जहां से स्टार्ट करूंगी थोड़ा प्रेसर निच्छे देना चाहिए प्रेसर निच्छ क्या होता है कि जो पोलारेजर कटिंग हो जाता है पोलारेजर कटिंग होने के से बहुत दिक्कत होता है पोलारेजर निकलना चाहिए फिर एक नहीं है पोलारेजर डानना पड़ेगा इसलिए अच्छे आरण से करना है स्टार्टिंग में तो पोलारेजर कटिंग हो चाहर पांच बद चलाने के बाद को डिस्प्ले अंदर चलाना है यह कॉटिंग हो गया एक बर दुबारा चलाना चाहिए क्योंकि जितने भी अच्छे से कॉटिंग होना चाहिए यह हो गया दुबारा चलाना कॉटिंग हो गया अभी डिस्प्ले पूरी तरह सेपरेट हो जा पूरेंगे यह हो गया सेपरेट यह जो है पोळारेजर अच्छा है यह टच इसको रखेंगे साइट में अभी नेक्स्ट प्रोसस्स क्या है ना जितने भी ग्लु इम थोड़ा चेक कर दिया डिस्पले और परफ्रेक्ट वायर कर रहा है नहीं यह यह वायर कर रहा है डिस्प ग्लू सबण मोटेते ग्लू हे आव उड़ा कहीं को से अच्छा से रिमव हो जाएगा इस का रोटा है यह साधा से अच्छे से यह वीडियो में के देख रहा है अच्छा से जो ग्लू काटिंग निकल जाता है इस तरद Надाया मदर एues जो थोड़ा बहुत ग्लू रहेगा पतला पतला ग्लू सब्ट ग्लू उसको केमिकल के मदद से अटाना है ज्यादा केमिकल नहीं यूज करना है नहीं तो डिस्प्ले का उंदर जाएगा सपाट आ जाएगा यह जितने भी मुट्टी ग्लू था निकल गया टाइड ग्लू सारे गलू निकल गया अब यह तोड़ा थोड़ा ग्लू लगा हुए न उसको यह मैंने करना है अच्छे से क्लेन हो एक Guru यह मूर टा मैS को थोड़ा मेशाइं के मतल से प्लेवा कर दिया इसका बाद ये अच्छे से क्लेनीग करना है जो गलू क्लेन करके और एक बार क्लेवा है अवी मैं सथ्क्छ क्लेवा इसलिए डिस्प्ले का उपर साइज फिटिंग होना चाहिए है इसलिए में फ्रेम में इसका साइज पता चल जाएगा इसका बाद में टॉस्ट को नो बिढ़े सकते हैं यहर प्रपपर लेके डिस्प्ले में ब्याएं यह बाध ऐसका चाइर कोनों में फीट करना है अच्छे से यह लगबक सेड़ Delaware यह देखो किसे डिस्प्ले में लग गया तोट यह बहुत सिंपुल प्रोसेस है इसको फॉलो करें तो कुछ भी दिक्कत होगा अभी में में इसको लामिनेट करूँगी इसका फ्लेक्स अंदर डालना है बाहर नहीं चुनना था है नहीं तो ड्यामेज हो सकता है यह हो गया अ दो मिनिट होने के बाद निकल के उसको बाबल लिमूबर में डाल के जितने ही छुड़ा वोट बाबल हुआ उसको क्लीन करना है यह लगबख प्रोसेस कंप्लीट हो गया है लामिनेट का यह मेशिन में ज्यादा तरह बबल नहीं रहता है थोड़ा थोड़ा बबल रहता है यह कंप्लीट हो गया यह दिस्प्ले का कंडिशन में चेक देखाऊंगी आपको क्या हुआ है यह लगभग कंप्लीट हो गया बबुल इतना भी नहीं दुबार डालना चाहिए क्योंगि थोड़ा बहुत भुबल रही नहीं चाहिए इसलिए में बबुल रिमुबर में डाल इसको को यह हो गया अमर्य बुल मोबन में डालना रफी दिश्प्ले प्रपर एक डिस्प्ले को दरा सूप कर रहा है अभी इसको क्राइब फिटिंग करए है पाइनल फिटिंग फ्रेम में इसलिए फ्रेम में चारत तरप में अच्छे से ग्लू लगाऊंगी यह लगा रहा हूं में ग्लू ज्यादा नहीं लगाना चाहिए थोड़ा थोड़ा लगाना है अच्छे से जितना चाहिए सेंसर को छोड़के लगाना है यह हो गया फिटिंग दिस्प्ले अच् से फिटिंग हो था है यह प्रोसेस इस वीडियो में प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो जितने भी टॉच है सिंपल LCD सारे टॉच को चेंज कर सकते हो यह सेंपल प्रोसेस है थोड़ा प्राटिस चाहिए यह हो जाएगा डिस्प्ले को खुलने के टाइम में बड़ आरम से खुलना चाहिए नहीं तो क्राइग हो जाएगा तो और टॉच नहीं चेंज हो सकता इसको ध्यान में रखके इस काम करना चाहिए यह में मिडिल फ्रेम को बिठा दिया डिस्प्ले का फ्लेक्स को लगा के बैटरी को लगा दिया उसका बाद मिडिल फ्रेम को में बिठा दिया अभी जितने भी स्कुरू है सारे स्कुरू को बिठाना है उसका पूजिशन में बिठा के टाइट करना है कि यह में टाइट कर दूंगी जितने भी स्कुरू था यह हो गया टाइक उपर साइड में अभी नीचे का साइ अब चोटा सा कवर जो था उसको बिठा के स्कूरू टाइट करना है अब यह हो गया कम्प्लीट प्रोसेस जो टॉच चेंज करना का यह मोवेल पूरी तो चेंज हो गया है टॉच चेंज होके अभी मैं फैनल फिटिंग करूंगी इसका बैक पैनल को अच्छे से ग्लू लगा अब यह हो गया लगबग बैक पैनल फिटिंग अभी मैं फिटिंग कर दूँगी यह कम्प्लीट हो गया टॉच चेंज प्रोसेस इस वीडियो अच्छ लगा तो लाइक करो वीडियो को और सब्सक्रेब दो चैनल सब्सक्रेब करना महत भूलिए यह डिस्पले बड़े आर कर रहा है यहीं से मैं वीडियो कतम करता हूं लाइक करो वीडियो को और सब्सक्रेब दो चैनल